लिक्तें श्री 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 108 दुर्गा महोच्सों अब 108 के वारे मह लोग नहीं जानते 108 वो ठोटे ठोटे कुछेशन्स है जो जीवणियापन करने के लिए उस पर्भोने भेजे हैं ज्यान तो किसी के बाप कहर है नहीं जो गराण कहने चाहे ले ले पाउं बुजूर्गों के दाबें हैं, तो ये हुनर आया है. ऐस्तर बुष्ण पुरान new Cris Föramations करद इसकंत पुरान, भायू पुरान, सूर्य पुरान, अग्नी पुरान, भरम वैवर्द, लिंग पुरान, बामन पुरान, उत्तर भुष क्षुन पुरान, विश्व पुराण से कल पुराण तक आप ने ठारा पुराण के नाख वेद भी और आप मका होया है हाँ मका भी होया है दो बार कुछ कहना चाहते हैं आप प्रोग्राम में मैं आप को सुनना जाना था आप से ज्यादा सरल और आपसे सरल चित वेक्ति कोई नहीं दिखा कैसा है समाज किसी ने अपना नाम रख लिया तो कहते हैं कि यह मेरे पिता जी से पूझ के नाम रखा था आप मेरे पिताजी से पूझिये मेरे पिताजी से नाम पूझिये तब अपने पिताजी से बताईए फिर वो पिताजी आपका नाम रखेंगे अरे भाया चतुरवेदी रखना था चतुरवेदी रखना था चौरसिया रखना था चौरसिया लेकिन मैं इसमिल्ला चतुरवेदी में हुन अच्छ रोसिया में मुझे तो बताईए आपको क्या कहना है मुझे तो सिर्फ वही सुनना है कि बहुत धन्यवाद आपको कि शर्फ प्रामेड की एक चोपाई सुना कि अपनी बात शुमांत मतलब आप लोग मानस की एक चोपाई है बढ़ जाई है बढ़ जाईए बैटो देखे मैंने कहा आपसे उसके चक्ण में पढ़िए ना वो सारी ये एड़ जो है हम लोग चंद्रमा और मंगल पर जा रहे है ये वहाँ पे पूछ रहें कि ये रख लीजिए वो रख लीजिए पिता जी ने रखा था अगर ये होते तो इनी जो रखवा ले तो अब तो आप पानी पियो और ये क्या काल सुनते जाओ चलिए बहुत धन्न है उनका मशुरा सरांखों पे सोचेंगे पुनर्जम तो होगी आप तो पंक्ती पे आओ रामा ही के वाल प्रेव पे आओ रहा रहा एक शब्द के बारे में कहना चाहते हैं सिर्फ एक शब्द है नमाज वाह सभी लोग जानते हैं मुस्लिम कर्णिटी के लोग नमाज पढ़ते हैं यह निवेदन करना चाहता हूं कि यह शब्द नमाज भाशा कौन सी है इंग्लिश है कि उर्दू है कि अर्भी है कि चाहा है यह भाशा कौन सी है अगर चोरसिया जी बता दे तो उनका अभिनंदन है बहुत संदर अ तो आपने लगता भीगो भीगो करेंना तय कर लिए यह निए यह भीगने वाला यह यह रहें मुझे मालूम है उनको चानता हूं पांडे जी है वो मुझे भलूम है मैं बेहें तो मैं में भी हूं गर्भम्ण जर्ड को ख wsp इप्ब्धे और यह पयर संस्कृत का इवर्भ उर्दु में इबादत हिंदी हने पूजा अर्चना उपासना इंग्लीश में प्रेयर और संस्कृत में नमाज, क्यों? इसको संदिभी छेथ कीजिए नमः धन अज नमः नमन करना, प्रगाम करना, दंडवत करना, सजदा करना, जुग जाना, समर्पर हो जाना समर्पित कर देना जैजे कार करना चरणों में पर जाना धाराशाई होना नक्मसक होना सरेंडर हो जाना किसको उस प्रभू के चरणों में इस सुपर कंप्यूटर को रख देना कि है प्रभू तुही तब से बड़ा है और तूने इस मनुष्ट को बनाया है इसका विश्कारक हुए तेरे चरणों में हम समर्पित है इसलिए आज अनमा को नमन करना और यह हुआ नमाज एक मिन मेरे मेरे माथ थे थोड़ा हाथ रखेंगे हाथ पर नहीं आपको मालिक खोब अच्छा रखे और आप यह जो दृष्टी है प्रभू यह दृष्टी का एक चौथाई का ही हिस था पांडे जी की ओंगे की तपने तरफ कासर थी और घृष्टी की तुहारा टाक्र tenure में एक और उसमें प्रस्यमा करिये कि तुमने नाम यह थखा दो नाम रख लो यह ना करना है ना जी आपने कहा कि अधारा पुरार चारवेट छे शाद्र अधारा पुरार शोधार आमायण 108 उपनिशद जब जब बैनल लगते हैं दुरुगा जी के महोथो का लिखते हैं शिरी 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 108 दुरुगा महोथो अब 108 के वारे में लोग नहीं जानते 108 वो ठोटे ठोटे कुशेशन्स हैं जो जीवन यापन करने के लिए उस परभूने भेजे हैं 108 पुरांग कभी है पुरांग कभी है लेकिन आपने कहा ठारा पुरांग के नाम आपको पता है और वेद भी पता है सब पता है उपर वाले की किरपा है यह लोग की सेवा की तो यह मिला है ज्यान तो किसी के बाप कहनी जो ग्रहन करना चाहे ले ले पाओं बुज़ुर्गों के दाबें हैं तो यह हुनर आया है शुक सब्सक्राइब को से शिरी विश्हुनु पुराण शुप्रण पनम पुराण सbn पुराण ञणुणपुराण भाईवद्वर्ट है और इचली आपने पूराण。」 वेद भी और आप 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 मका होया है हाँ मका भी होई दौबार और तीन का में जहां इश्वर का घर है वहां तीन प्रोग्राम में वेद और कुरान के साथ क्यों आपके रुजहान उधर कैसे गया यह लगा कि नहीं पूरी दुनिया की जो तमाम सारे इल्म हैं तमाम सारे इलिजिन हैं उनको समझना चाहिए सीखना चाहिए यह हमारे वह बच्चपन के साथ है और अब लुग आप दूनों लोग दुग बच्चपन के साथ हैं तो बच्चपन में इनका रूजहन ऐसे ही था हैं यह तो नमाज पढ़ कि मैं जब आश्वी किलास में था तो उसमें अनिमार संस्कृत भी हिंदी किताब जड़ा जुड़ा हुआ था तो एक शेप्टर था उसमें धूर कट्मुनी और जो हमारे जो उस वक्ट जो हमारे टीचर थे बिलकुल अचल विहारी जी के बिलकुल समानां पर थे वैसी समती से टोपी लगाते थे तो आ गई बैठते थे अब पंडी जी आ उन्हों कहां वही मौला ना जड़ा पढ़ो तमने का गुरुजी कौन सा चेप्टर पढ़े करने का धूर कट मुनी निकालो तो पंड़ा उल्टा चोटी जी किताब ती अनिमारी संस्कृत उसमें लिख बच्पन का दमाना बस वो बच्पन में तो शरारते होती है ना कुछ न कुछ वहाँ से शुरू करता वहाँ से सिलसला आपका शुरू करता ने ये कहा एक स्मिन मने चोरकटा नामा एक लूमन एकामुनियासी अब जो पंड़िश्मेंट मिला कि एक मेंज पर दूसरा मेंज बच्पन की बात थी लेकिन मैं यहाँ पर मैंने संस्क्रित को गरहन करना शुरू किया सारी किताबें जो मिली पहड़ाली जो जहां से मिली जिस स्टाल पर मिली जिस जगें मिली साब पहड़ाली अब एक चेष्टा उस्पन होई कि वही सही चीच जानना चाहिए और जब सबको गरहन किया तो मालुम हां कि एक ही ब्रह्म की उपासना सारे धर्म बताते है एकम ब्रम गुत्तियों नास्ते ने ना नास्ते किंचन पूरे ब्रमाν का मालिक एकी प्रमेश्वर है दूसरा कोई नहीं था नहीं है नहीं होगा किंचन किंचा भर मी नहीं एकम वो पढ़ू अकेला है कोई दूसरा उसका भागीदार नहीं तो जब आप रामचरित मानस में आए तो फिर क्या अच्छा लगा अब रामचरित मानस की एक दो कड़ियां आपको सुनाएंगे उर्दू में यह लिखा है पंडित ब्रिज नरायन चक्बस्त लखनवी ने जी ब वो बाप से लेकर खुदा का नाम और राहे वफा की मजदले अवल हुई तबाम जब जाने लगें बर्यादा प्रुशोतम पिता के तिर्वसं को पूरा करने के लिए तो पिताजी जाके आग्या लेते हैं अब आपके आग्या का पार्ण करने जा रहे हैं और माता को जो आ पहली माता को जो आपने वचंद दिया उसको पूरा करने जा रहे हैं आपका आखरी दर्सन करने आएं तो उस वत का दर्सन को लिखते हैं कि रुखसत हुआ वह बाप से लेकर खुदा कि नाम और राहे वफा की मंजले अवल हुई तमाम पहली मंजल खतम हुई और बाप च नोशल्या जी सिर्फ देखती रहीं फजिब फूछा हैं से इजाज़त ली तो कहड़े लखी कि मैं खुश हूँ फूंग दे कोई इस तक तो ताश को अब तुम ही नहीं तो आग लगांगी राज को तुम ही नहीं तो आग लगांगी राज को चा आज भी कोई बेटा इतन पूरी दुनिया को कि देखो अगर पिता कहे तो राज को भी ठोकर लगा दो उस जमाने में ये था कि बड़ा बेटा वही उत्रादिकारी होता था सब चोड़ के चले गए क्या भी कोई बेटा है तो इस राम के जीवनी से ये सबक लेना चाहिए अचारी जी आप तो आपने सब्सक्राइब कर देना चाहता हूं कि जो आचारी और योगी मैं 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 नाम रभीन कॉर सुकूला था मैं एमकाम ठीक है मैं आपकी अंपरचव बिला पूरा जी फिर भागवत कहते हैं तो वही मैं देख रहा था वो जो सरीता बह रही है तक्ष में ये है कि दोनों आखों से जलदार बह रही है और शायद निशाद राज ने भगवान के जब चरण पखारे होंगे तो शायद यही रहा होगा द्रश्याद राज ने यही पूचा जब गए जो उत्रागिकारी हुए थे और तलाज करते हैं निशाद राज ने पूचा प्रभू आप कहों कहने कि अपने भाई को ढूड़ने भरजी ने कहा तो कहलें भाई को ढूड़ने के लिए पूरी फोज लेके आए हो अब फोज लेका तो इसके माने तो आप उनका बिलकुल खात्मा ही करने है हो कहां नहीं अपने भाई को लेने आए हैं अगर वो नहीं गए तो हम उनके चरों के जो उनके चरों में जो चीज है खाओं उसी को ले जाके रखेंगे सिंगातन में फिर राज करेंगे तो कि मेरे रामचरित्मानस की कौन सा पंक्ति आपको सबसे मन को भाती है कि जादा तो यही भाती है कि बिन पक्चले सुने बिन काना कर बिन करे करम बिन नाना आनन रही तकल रस्भोगी बिन मारी वक्ता बर्जोगी एक राम है घर घर लेटा एक राम है दर्शत बेटा और एक राम है जगत परचारा एक राम है जग्षे न्यारा और उस राम को क य। है नाम सत्य है हरी का नाम सत्य है और सत्य बोलो मुख्टि वह कौन सी सचाई है जिसे मुख्टि और कल्या उसको जान ले उसका जीवन तो और ये जीवन प्रूं ने Vision प्रूंने दिया है जीन दिया है संदर बनाने के लिए ये जीवन इसलें नहीं द या की देर्फकर ले है अरेपिक डिपार्टमेंट के भी प्रफेसर मौझूद है और उर्दू डिपार्टमेंट के भी प्रफेसर मौझूद है कहना चाहेंगे कुछ इनके बारे में मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि इसमें जितने सारे लोग मौजूदे है आप लोगों ने सुना होगा किसी मदार पर किसी नेकशुब काम के लिए फातिहा होती है पुरान का पहला आशलोग सुरे फातिहा है उसमें सात आयते हैं और हिंदू गायतरी मंत्र याद है तो मुसल्मान को फात्या याद है लेकिन अगर इन दोनों का क्रांसलेशन हमारे चचा से सुन लीजिए तो कोई फर्क नहीं है साथ घंड इसमें है फर्क इसका है कि जिसको संस्कृत आती है उसको अर्बी नहीं आती है जिसको अर्बी आ जाए और उसको संस्कृत भी आ जाए वो हमारे चचा जिसा होगा इसलिए हर शक्स को चाहिए कि वो अर्बी और संस्कृत दोनों पढ़े तब उसमझ तो नात्मक अध्यन करे तब समझ में आएगा हमारे लखनो इन्वेस्टी में एक सो साथ साल पहले लखनो इन्वेस्टी को सब जानते हैं कैनिंग कॉलेज को कम लोग जानते हैं उसमें औरियंटल इस्टडी इन अर्बिक परिशियन और संस्कृत खोला गया था और पंडित और मौलाना साथ में बैट करके एक दूसरे को ग्यान बाटते थे वही ग्यान की दरुवत है और आज वही बाईस तारीक में होने जा रहा है क्या बात है ये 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 है दानिश्वर लोगों की बात ये बात अच्छी बात है दूसरी चीज़ मैं इसी दिलतले में मैंने ऐसा पॉजिटिव और सोच ऑन दा स्पार्ट देखने वाला नहीं रेखा मेरे डिपार्टमेंट में इंग्लिश के टीचर एक सो साथ साल में नहीं मिलाता पिछले साल फैसला भी आया और मुझे टीचर भी मिल गया बहुत अच्छी बात बहुत बहुत शुक्रिया थैंकी सो मच लेकर आपके शान में लोगों को सेवा दे रहे हैं आप और इतनी तगोदो और मेहनत कोशिश कर रहे हैं शिला तो असल पूपर्भू देगा परमेश्वर इंसान कुछ नहीं दे सकता इंसान तो तालियां बीट के वावा कर देगा हम दो शेर आपको सुनाते हैं आपके शान में इर्शाथ और सुनी आप अभी इस तरफ न निगाह कर में गजल की पल के सवार लूँ अभी इस तरफ न निगाह कर में गजल की पल के सवार लूँ मेरा लफज लफज हो आईना तुझे आईने में उतार लूँ क्या वात है क्या वात है हो आईना तुझे आईने में उतार लूँ मैं तमाम दिन का ठका हुआ है क्या वात है तमाम शब का जगा हुआ जरा ठहर जा इसी मोड पर तेरे साथ शाम गुजार लूँ हई ह० आ हम यह वातार साल के आवादहिए अब 18 साल में के ऩा रहो कर देख ये लगनों यह लगनों का अगर अगर कहीं खीरा ककड़ी और कोई चीज़ डाल दो तो नहीं रणेंगे हदी लड़ेंगे उनके बारें भी दोशेर सब्सक्राइब बहुत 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 दिर्शाद ये अधा भी ऐसा की वह क्या निराली है ये अधा भी ऐसा की वह क्या निराली है एक जाम छलका है और एक जाम खाली है मालदार मालदार होता जा रहा है वो गरीब गरीब होता जा रहा है वारे देश के चलाने वाले लोग और दूसरा भी शेर सुन लिए इसके साथ जखम पता पता है और दर्द डाली डाली है हर तबका परिशान हर अदमी परिशान हर घर में परिशानी जखम पता पता है और दर्द डाली डाली है ए मेरे चमना खिल कौन तेरा माली है सब परिशान हैं मगर कोई इस परिशानी की जिम्मेदारी लेने को तयार ने है